नमस्कार दोस्तों, मैं umesh kumar kushwaha। आज मैं जिनके पास आया हुआ हूँ आरिफ हुसैन है, इधर आइए। और इनका भी वीडियो मैं पहले भी बना चुका हूँ। भले बकरियों का संख्या कम है, ए, लेकिन मेरा काम है कि छोटी सी छोटी बातें भी आप तक पहुँचाऊँ। और चूँकि ये कोई ऐसा फार्मर नहीं है, इनका अपना जूता चप्पल का दुकान है और शौक़ के तौर पर ये घर के छत पे bakri_palan करते हैं। बकरीद के लिए बच्चा तैयार करते हैं, अपने घर का इनका हो जाता है और एक मोहब्बत जानवरों से है, इसलिए bakri_palan ये करते हैं। तो जानवरों का संख्या और भी था, तो कुर्बानी में जो तैयार खस्सी था उनको उसका इन्होंने कुर्बानी किया और बाकी जो छोटे-छोटे बच्चे ये पालन कर रहे हैं। तो चूँकि बकरी भी पहले बकरी नहीं रखे थे, अब एक दो बकरी भी ये रखे हैं, उसको इन्होंने गर्भाधारण जो कराया है ये सीमेन द्वारा कराया है। तो हम किसान, छोटे से छोटे किसान के भी हिम्मत बढ़ाने के लिए उनके फार्म पे जाते हैं ताकि उनका हिम्मत बना रहे। तो आरिफ जी, अभी जो आप बकरी का फार्मिंग कर रहे हैं, मैं पिछले साल भी आपका वीडियो डाला था, एक लिमिट में संख्या रखते हैं, अभी संख्या कितना है आपके पास?
अभी सर करीब आठ जानवर है सर मेरे पास।
तो आठ से ज़्यादा भी था या आठ ही है?
ना, अभी फ़िलहाल आठ ही है मेरे पास।
कितना तक ज़्यादा से ज़्यादा कर पाए थे?
वही ज़्यादा से ज़्यादा दस बारह करीब में, इसलिए कि जगह का भी कमी की वजह से ज़्यादा रखना भी दिक्कत है जो हो जाता है ना।
और आपके पास दूसरा भी काम है, शौक के तौर पर कर रहे हैं।
जी हाँ सर। जी सर।
तो दस बारह जो आप छत पे रखे हैं, तो बस वीडियो में बताने का ये मकसद है कि घर का बहुत सारे लोग का छत खाली रहता है और वो करना चाहते हैं तो उनके दिमाग में रहता है कि छत पे करेंगे तो ख़राब हो जाएगा, छत खराब हो जाएगा। तो कितना सालों से आप इस पर कर रहे हैं?
सर करीब दो साल हो रहा है मेरा।
दो साल हो रहा है।
जी।
तो छत का ये जो बिल्कुल नीचे कैमरा घुमाना करेंगे तो ठीक है ना, जो छत का जो आप नीचे का एरिया आपका बिल्कुल नहला है, प्लास्टर है, और ये इसके लिए आप टेंशन ना लें। बकरी है तो चौबीसों घंटा मैगनी करती है, तो कितना भी आप साफ करेंगे तो ये करते ही रहेगी, फिर भी कहीं से कोई स्मेल नहीं है, कोई गंध नहीं है, बिल्कुल साफ सुथरा है। तो ये प्लास्टर पर आप बकरी को रखे हुए हैं, लगभग पिछले साल भर से काम कर रहे हैं, तो कोई परेशानी आपको हुआ प्लास्टर में, कोई फॉल्ट आया, कहीं से टूटना या कोई दिक्कत
नहीं सर, ऐसा नहीं है। अगर प्लास्टर अगर बिल्कुल नहला हो जिस पे पानी ठहरे नहीं, वो ख़राब नहीं हो सकता। पानी इसलिए कि बह जाएगा तुरंत, और जिस पे पानी ठहर जाता है वही ख़राब होता है छत।
है ना? पानी पर ठहरने वाली है नहीं, पानी का निकास बना हुआ है।
पानी
और लकड़ी का तख्ता जो आप लगाए हैं, इससे क्या फायदा होता है?
सर पेशाब वगैरह करेगी तो सब नीचे से बह जाएगा, वो सूखा का सूखा रह जाएगा।
मैं हर हर वीडियो में मैं चर्चा किया हूं कि बकरी चाहे दो रखें, दस रखें, क्योंकि छोटा से ही कोई बड़ा होता है। तो छत पे अगर आप रखते हैं या ज़मीन पे रखते हैं तो नीचे से कनकनाहट बकरियों को ना मिले तो लकड़ी का तख्ता जरूर लगा दें। जिस तरीके से देखिए हर बकरी के पास ये लकड़ी का तख्ता लगाए हुए हैं, हर बकरी के पास लकड़ी का तख्ता है जिससे बकरियां उस पर बैठती है और नमी मुक्त रहती है। तो आपके पास पहले तो सिर्फ आप खस्सी का काम करते थे, अभी खस्सी का काम करते थे ना, अभी हम देख रहे हैं कुछ फीमेल भी है।
जी सर, खस्सी काम कर देते हैं। जी जी। जी हाँ सर, फीमेल तीन ये, ये तीन बड़ी बकरी है और दो ये छोटी पाठी है, ये दोनों।
हाँ, दो छोटे पठिया है और इधर दो फीमेल बड़ी आप रखे हैं, और ये दोनों शायद गर्भित है।
जी। हाँ, ये भी इसी की बच्ची है ये दोनों।
अच्छा,
जी, और ये इसी को सीमेन द्वारा क्रॉस कराए हैं और वो देसला से कराए हैं।
हाँ, सीमेंट द्वारा कराए हैं। तो ए, बहुत सारे लोग बोलते हैं कि सीमेंट द्वारा कराते हैं तो बकरी गर्भधारण नहीं करती है, तो आपके साथ कैसा रहा?
जमुना। नहीं ऐसा तो कुछ नहीं है सर, अभी तो करीब हो गया है डेढ़ दो महीना हुआ है इसका क्रॉस कराए हुआ है।
अच्छा, सीमेंट से आप क्रॉस, सीमेंट, सीमेंट से आप क्रॉस कराए, डेढ़ दो महीना हो गया, साफ दिख रही है कि गर्भित है और उसको बकरे से कराए हैं।
जी हाँ, उसको अब इसको दोनों को।
ये दो को आप बकरे से कराए।
ये, ये दोनों
हाँ, अच्छा, तो ये बकरा कौन सा था?
बकरा वही देसला जो छूटा होता है ना हम लोग के यहाँ, वही ब्लैक बंगाल का छूटा, उसी को जो कान काट के छोड़ते हैं लोग ना, उसी को कराए थे,
हाँ हाँ, गांव में छोड़े हुए रहते हैं बकरे, तो उसे कराए हैं और इस एक बकरी को सीमेंट द्वारा कराए हैं।
सीमेंट द्वारा कराए हैं।
तो कौन सा नस्ल का सीमेंट डलवाए आप?
जमुना पारी का है।
तो जमुना पारी ब, ब, बड़ी बकरी है, तो ये पहली ब्यात की है या बच्चा देती दूसरी है?
नहीं दूसरी है जी, पहली मरतबा में दो बच्चा दी थी, उसके बाद में भी ये इसको कराए हैं।
हाँ, जमुना पारी से इन्होंने कराया। तो मैं ये बताना चाहूँगा कि जैसे पहली बार जो पठिया है, जैसे छोटी पठिया है और हीट में, चूँकि देसी बकरी सात महीना में ही हीट में आ जाती है, तो पहला बार अगर सीमेंट द्वारा कराते हैं या बड़े बकरे द्वारा, बक, बड़े नस्ल के बकरे से आपको क्रॉस कराते हैं तो बच्चा फंस सकता है, आपको नुकसान हो सकता है। तो कभी भी जब बड़े नस्ल के सीमेंट डलवाएं या फिर बड़े नस्ल के बकरे से कराएं तो कम से कम एक दो ब्यात की पठिया हो तो ही कराएं। जैसे एक ब्यात की थी उसके बाद इन्होंने कराया है और बिल्कुल बकरी गर्भित है और ये बच्चा अच्छा देगी। जब ये बच्चा देगी तो इसका वीडियो मैं ज़रूर आके फिर इनके पास बनाऊंगा, क्योंकि बकरी चाहे पाँच कोई रखे दस रखे, लेकिन अगर वहाँ से जानकारी निकल के किसी के पास आए तो वहाँ जाके मैं वीडियो ज़रूर बनाता हूँ। जैसा कि हम ये देख रहे हैं कि जो आप सिस्टम बनाए हैं, सिस्टम जुगाड़ सिस्टम से जो आप बनाए हैं आरिफ जी, तो इससे क्या फ़ायदा होता है और पहले क्या पहले इसे बनाए थे कि कोई नुकसान देखने के बाद ऐसा बनाए,
नहीं सर, शुरू से बनाया था इसका।
इससे क्या फ़ायदा होता है?
फ़ायदा इसे कि मतलब बर्बाद नहीं करेगी सब, उधर से भी खाएगी इधर से भी खाएगी, पैर नहीं लगाएगी सब।
बस यही बात है। देखिए, जो छोटे किसान हैं और जो कम bakri_palan करते हैं, उनका अगर वीडियो बनाया जाए तो बनाने नहीं कहते हैं कि नहीं वीडियो रहने दीजिए, क्योंकि उनको लगता है कि मेरे पास बकरियों का संख्या कम है तो लोग हंसेंगे। लेकिन सीखने वाली बात है, कोई ज़्यादा रखे कम रखे उससे मतलब नहीं। ये देखिए जुगाड़ सिस्टम से इन्होंने बीच में टब को रखा है और फट्टी लगाकर इन्होंने खाने का जगह बना दिया है जिसमें खाना देते हैं और बकरियां मजे से खाती है, खाना को बर्बाद नहीं करती। तो छत के अगर छोटा सा एरिया में भी अगर आप bakri_palan करना चाहते हैं तो सफलतापूर्वक कर सकते हैं। तो उधर एक छोटा सा बरबरी का मैं ब्रीडर देख रहा हूँ, ये इधर लगता है नया लाए हैं, नया लाए बरबरी का ब्रीडर।
जी सर। जी हाँ सर, लाए हैं नया।
तो ये क्या सोच के लाए हैं?
सर इसलिए लाए हैं ना कि जैसे बकरी है मेरे पास, तीन बकरी है, तो अगर ये रहेगा साथ में तो हीट में जल्दी आएगी, और नहीं तो वो बकरी जो बच्चा दी है ना तो करीब साढ़े तीन महीना के बाद हीट में आई थी।
हाँ हाँ, हम्म, बिल्कुल सही बात बोले। यही सब पॉइंट मैं निकलवाने के लिए आप लोग के बीच में आता हूँ, क्योंकि अगर बाड़े में आप फीमेल रखते हैं, बकरियां रखते हैं और आपके पास बकरे नहीं हैं तो टाइम टू टाइम हीट में नहीं आएगी।
जी हाँ
अगर बकरे हैं तो हीट में आएगी। फील किए हैं आप?
जी हाँ, ये सब तो जानकारी हुआ कि हाँ नहीं रहने से बहुत दिक्कत होती है।
जल्दी हीट में आती नहीं है।
हाँ हीट में नहीं आती है।
तो भविष्य में प्लान है कि जब बकरा आप रखेंगे तो प्लान है कि पंद्रह बीस तक जाएंगे आप, दिमाग में है ना?
जी हाँ सर, इस हाँ जी।
ये पहले भी बहुत ज़्यादा संख्या में जा चुके होते, लेकिन इनका चूँकि एक लिमिट में जगह है और चूँकि व्यस्त आदमी है तो इन्होंने संख्या उतना नहीं बढ़ाया, शौक के तौर पे करते हैं, कुर्बानी के लिए खस्सी तैयार करते हैं। अभी इधर फीमेल भी रखने का इनका प्लान हुआ है, ब्रीडर भी एक तैयार कर रहे हैं। तो जब मैं आगे आऊँगा, आगे वीडियो बनाने के लिए आऊँगा, तो उम्मीद रखूँगा कि ज़्यादा से ज़्यादा संख्या मैं यहाँ देख पाऊँ। और संख्या बनते गया और ये हटाते गए, लेकिन अब लगता है कि आएगा उसको कुछ आप रखेंगे।
जी हाँ सर, रखेंगे अब।
इतना कम संख्या में भी क्या टीकाकरण करते हैं या संख्या कम है इसके लिए नहीं करते?
नहीं करते हैं, टीकाकरण करते हैं सर।
टीकाकरण करते हैं, मैंने खतरा क्यों लें?
जी हाँ। हाँ जी हाँ सर।
देखिए, संख्या कम भी हो तो टीकाकरण जरूर करें, यानी वैक्सीनेशन जरूर करें, क्योंकि आपके चेहरे पर मुस्कान तभी रहेगा जब जानवर आपके पास दस हो, पाँच हो, जो भी हो, सुरक्षित रहे तो आपके चेहरे पर एक मुस्कान रहेगा, हिम्मत बनेगा और आगे की ओर आप सोचेंगे। चूँकि वीडियो बनाने का मकसद है कि एक बकरी ऐसी जानवर है जो अपना खाना खुद एक जगह रह के भी पचा लेती है, क्योंकि वो पाज करती है। तो ऐसा कभी आपको लगा, जो लोग बोलते हैं कि बकरी घूमे टहलेगी तो खाना पचेगा, लेकिन आपको ऐसा लगा?
नहीं सर, ऐसा कुछ नहीं, लेकिन ऐसे खोल दिया जाता है कि थोड़ा सा टहल लेगी तो और बेहतर है, लेकिन वो तो जुगाली करती है तो खुद उन लोग का खाना पच जाता है सर।
हाँ हाँ, खुद खाना पच जाता है, वैसे खोलते हैं, आगे जगह है जहाँ बकरियां घूम लेती होगी, है ना?
जी सर, जी हाँ सर, शाम को आते हैं ना तो या दोपहर के बाद बाहर उसारा में कर देते हैं लोग, और बाकी हम आते हैं तो रात में खोल देते हैं, तब तक सफाई वगैरह करते हैं और उसके बाद फिर रात में बांध देते हैं इसी में।
जी, बकरी का संख्या कम है उससे मतलब नहीं है आरिफ जी, बस ये बताएं आप कि इतना दिन जो आपने किया तो साल भर से ऊपर आपका हो गया फार्मिंग करते हुए, साल से ऊपर हो गया ना?
जी सर।
तो क्या इतना दिन में क्या आप खिलाते हैं, कैसे रखते हैं, क्या दिक्कत आता है, खाना में क्या क्या रखते हैं जिससे बकरियां स्वस्थ रहती है, दर्शकों को कुछ बता दें।
सर सुबह में हम गेहूं का भूसा के साथ में ये ए, क्या कहते हैं सरसों का खरी और तीसी का खरी मिला करके रात ही में डाल देते हैं फूलने के लिए, और सुबह में उसी का सानी गोद करके देते हैं। जिसे गेहूं का दर्रा है तो गेहूं का दर्रा और चोकर मिला करके दे देते हैं, सारे कुछ दे देते हैं, खा लेता है सब।
और उस भूसा में क्या देते हैं?
भूसा में मिनरल मिक्सचर देते हैं, फिर क्या कहते हैं सोडा देते हैं, नमक डाल करके मिला करके देते हैं।
और वो तो सब ठीक है, सभी चीज़ें आप पूरा कर रहे हैं, लेकिन सूखा चारा में मैं देख रहा हूँ गेहूं का है, तो गेहूं का ही खिलाते हैं, दलहनी का भी जुगाड़?
नहीं, दलहनी का भी है, दलहनी का, जैसे मटर हो गया, खेसारी मसूर हो गया, चना का तो नहीं मिला लेकिन खेसारी मसूर और चना ये मटर का मिला था, तो जिसमें अभी सब ऊपर में कुछ कुछ रखा हुआ है।
दलहनी का भी
गेहूं का भूसा है, इसमें अभी ये दो ठो है जिसमें रब्बी का भूसा जिसको दलहनी चारा कहते हैं ये है, बाकी सारा गेहूं का भूसा है और बाकी नीचे छत के नीचे घर है उसी के ऊपर रखा हुआ है छज्जी पर।
देखिए, हाँ हाँ हाँ, बिल्कुल। देखिए, आदमी आदमी चाहे तो क्या नहीं इंसान कर सकता है। नीचे बकरी और ऊपर ही चारा रखे हुए हैं, तो एक ही जगह पर दोनों काम हो रहा है, चारा है तो बकरी है। और अगर दलहनी चारा आप खिलाते हैं बकरियों को तो उसमें प्रोटीन कार्बोहाइड्रेट मिल जाता है, और एक्स्ट्रा कार्बोहाइड्रेट के लिए जैसा इन्होंने बोले कि गेहूं का हम टुकड़ा मिला के देते हैं, खाने का सोडा हफ्ते में दो दिन, नमक प्रतिदिन देते हैं, मिनरल मिक्सचर खनिज लवण पूरा करने के लिए देते हैं, और खल्ली देने से शरीर, बकरी के शरीर में वसा मिल बन जाता है, जिससे कि खास करके सर्दियों में जाड़े से बकरी बचेगी। तो बस ये बताने के लिए हम यहाँ आते हैं और आपसे मिलके हमको अच्छा लगता है, इसलिए हम कम संख्या बकरियों का है तो भी पहुँच पा पहुँच जाते हैं। तो ये वीडियो कैसा लगा आपको क्या अभी भी दिमाग में चल रहा है कि मैं बकरी छत पे रखूँगा तो मेरा छत खराब हो जाएगा, तो आपका एक गलत गलत फहमी है। कहीं से बकरी छत, बकरी को रखने से छत खराब नहीं होता। मैं भी bakri_palan छत पे बहुत दिन किया, अभी भी कुछ बकरियां छत पे है, बाकी बकरियां मेरी नीचे है। तो छत कहीं से ख़राब नहीं होता, बशर्ते सफाई का पूरा ध्यान दें। छत चाहे ईंटा बिछा हुआ हो या इस तरीका से प्लास्टर हो, कोई दिक्कत आपको आने वाला नहीं है। बस इस तरीका से लकड़ी का तख्ता वगैरह लगा दें ताकि उस पर बकरियां बैठे, और खान पीन का पूरा ध्यान रखें। बकरी का संख्या कम भी हो तो वैक्सीनेशन करें ताकि हम लोग का इज्जत बचा रहे, एक फार्मर का इज्जत बचा रहे। क्योंकि हम एक किसान हैं, bakri_palan में अगर आपका नुकसान होता है तो एक दिल पर चोट लगता है कि आपका नुकसान हुआ, क्योंकि मैं जानता हूं कि अगर आप समय पर सब चीज़ खिलाते, टीकाकरण करते तो आपको नुकसान नहीं होता। तो आरिफ जी, आप समय दिए इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद, क्योंकि आप दुकान छोड़ करके बीच में आए हैं हमसे मिलने के लिए, हम आप आए तो आपके पास तो, तो बकरियों का संख्या कम है उससे मतलब नहीं है। मैं इसलिए बार बार बोल रहा हूँ कि संख्या कम है, इसलिए कह रहे थे कि रहने दीजिए सर, वीडियो क्यों बनाइएगा, बस इसलिए ना कि संख्या कम है।
जी सर।
संख्या कम से मतलब नहीं है, जज्बा तो बड़ा है, साल दो साल भर से टिके हुए तो हैं।
जी सर।
फिर एक ब्रीडर लाए, इसका मतलब आगे काफी विकास करने का योजना है।
जी सर।
और मैं जितना एरिया इनका देख रहा हूँ इसमें हम चाहें तो कम से कम बीस पच्चीस तो आराम से रख सकते हैं। कितना एरिया है अंदर वाला?
ये अंदर का है सर नौ फीट है और ऐसे ते, करीब तेईस फीट है ऐसे।
मैंने इधर से नौ और इधर से तेईस, तो नौ बाई तेईस का है।
तेईस है हाँ जी।
तो इसमें साफ सफाई रखेंगे तो बीस बकरी भी रख सकते हैं, बाहर घूमने के लिए भी है। और छत के दूसरे तल्ला पर ये फार्मिंग हो रहा है, तो कोई आस पड़ोसियों को भी दिक्कत होता है छत पे करते हैं तो?
नहीं सर, कोई दिक्कत नहीं, किसको क्या दिक्कत होगा?
कहा कि कोई बदबू नहीं है, कोई आवाज़ नहीं है।
नहीं जी। जी सर, आप देख रहे हैं ना कितना सफाई है।
हाँ हाँ बिल्कुल।
जी अब देखिए कि ये फिनाइल है, हफ्ता में कम से कम तीन दिन फिनाइल मारते हैं,
हम्म देखिए आप लोग भी देखें, फिनाइल से भी फिनाइल से भी छत को आप पोछा मार सकते हैं, धो सकते हैं।
फिनाइल का इस्तेमाल करते हैं।
चूना पाउडर वगैरह देते हैं या नहीं?
नहीं, चूना नहीं सर डालेंगे, इसलिए कि छत खराब हो जाएगा।
छत खराब हो जाएगा।
जी।
हाँ तो ठीक है, जैसा हाँ जैसा सिचुएशन वैसा काम करना चाहिए।
इसी का इस्तेमाल करते हैं।
और मैं ये बात इसलिए निकाला कि अगर आप छत पे करते हैं, दिमाग में चलता है कि पड़ोसियों को परेशानी होगा, तो बिल्कुल नहीं होगा, क्योंकि बकरी कभी चिल्लाएगी नहीं ज़्यादा। बच्चे पिलाने के लिए अगर बच्चा दिए तो पिलाते, अगर पिलाने में बच्चे को टाइम लगा रहे हैं थोड़ा सा हल्ला करेगी, अगर बच्चे को टाइम से पिला दिए तो कोई आवाज़ नहीं करेगी, तो कोई पड़ोसी को दिक्कत होगा ही नहीं, स्मेल कोई बदबू होता नहीं है। सफाई करते हैं तो बच्चे को समय से दूध पिला दिए तो बकरी नहीं चिल्लाएगी, तो कोई परेशानी है नहीं। तो बिल्कुल छत के छोटा सा एरिया में भी bakri_palan किया जा सकता है। तो दोस्तों ये वीडियो कैसा लगा, एक किसान का कम संख्या और जज्बा बड़ा करने का तरीका छत पे भी आप कर सकते हैं, इस तरीका से सिस्टम बना के खिला सकते हैं। यही सब छोटी छोटी बातें मैं दिखाने के लिए आप लोग के बीच में आता हूँ। तो वीडियो कैसा लगा कमेंट करके हिम्मत जरूर बढ़ाएं। कहीं भी आप अगर bakri_palan कर रहे हैं तो आप हिम्मत रखें, छोटा से ही कोई बड़ा होता है। ऐसा नहीं है कि कोई बहुत सौ दो सौ से शुरू कर दिया तो बहुत आगे तक जाएगा, ऐसा कुछ नहीं है। जो इंसान कम से करेगा, कम बकरियों से शुरुआत करेगा, वही बहुत आगे तक जाएगा, क्योंकि उसे समझने का मौका मिलेगा कि मैं bakri_palan है क्या। और जो ज़्यादा से इंसान करता है उसे अचानक प्रेशर पड़ता है और वो नुकसान में वो चला जाता है। तो धन्यवाद दोस्तों, प्रणाम, नमस्कार।